हम जब भी मार्केट से घी लाते हैं तो हमें कहीं ना कहीं ये डर रहता है कि इसमें कोई मिलावट तो नहीं है। और जब हम घर में घी बनाने की कोशिश भी करते हैं तो बहुत ज़्यादा उसमें खुरचन वगैरह बच जाती है और वो इतना दानेदार नहीं बन पाता है, कभी उसमें खट्टी स्मेल आ जाती है। तो आज के वीडियो में पारंपरिक तरीके से जैसे हमारी dadi Nani घी बनाया करती थी, वैसे ही हम माखन और शुद्ध देसी घी बनाएँगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इसे बनाना। जब भी घर में दूध आता है तो हमें उसे हमेशा लो टू मीडियम आंच पर गर्म करना चाहिए। जब वो दूध अच्छे से गर्म हो जाए और ठंडा हो जाए और उसके ऊपर जो मलाई जम जाती है उसे हमें निकाल लेना है। दूध को आप काम में ले सकते हैं। हमें घी बनाने के लिए बस ये मलाई चाहिए होगी। ज़्यादा मोटी मलाई जमाने के लिए आप दूध को गर्म करने के बाद ठंडा करके फ्रिज में रख दें। जब आप फ्रिज में दो घंटे के लिए दूध को रख दोगे तो उसकी जो मलाई है वो बहुत मोटी हो जाती है। तो बस हमें तीन से चार दिन की मलाई इकट्ठी कर लेनी है। तो आप किसी ढक्कन वाले डिब्बे में इसे डालकर फ्रिज में रख सकते हैं या फिर किसी बर्तन में भी इसे रखकर ढककर इसे फ्रिज में रख दें। तो इस तरह से दो तीन दिन की मलाई ख़राब भी नहीं होगी, हमारा घी भी अच्छे से बनकर तैयार होगा। तो जब दो से तीन दिन की मलाई इस तरह से इकट्ठी हो जाएगी तब हम क्या करेंगे, मलाई को थोड़ा गर्म कर लेंगे। नॉर्मल टेम्परेचर पे जब ये आ जाएगा तब हम इसमें एक चम्मच दही डाल देंगे और बढ़िया से इसको मिक्स करके ढक देंगे। अभी ठंड है तो इसके कपड़े से भी आप अच्छे से ढक दें। चार से पाँच घंटे में मलाई हमारी जम जाती है या फिर आप इसे ओवरनाइट भी जमने के लिए छोड़ दें और सुबह आप इसका माखन बना सकते हैं। ऐसा नहीं है कि आप सुबह ही बनाएं, आप दोपहर में भी इसका माखन बना सकते हैं। तो ये देखिए दही हमारा, हमें क्या करना है, एक मथनी ले लेनी है और उससे इसे मथ लेना है। स्टार्टिंग में हमें इसमें बिल्कुल भी पानी नहीं डालना है, इसे इसी तरह से मथ लेना है। जब इस तरह से ये पूरा मथ जाएगा, डेढ़ से दो मिनट हमें लग जाएगी। उसके बाद हम इसमें थोड़ा पानी डालेंगे। तो हम क्या करेंगे, इसको एक बड़े बर्तन में ले लेते हैं, बड़े भगोने में ले लेते हैं और इसमें थोड़ा पानी डाल देंगे और अब हम इसे बढ़िया से मथेंगे। इस तरीके से आप माखन बनाते हैं तो आपको ना तो कोई मिक्सी की ज़रूरत होती है और ना ही आपको कुछ ज़्यादा तामझाम करने की ज़रूरत होती है। बहुत ही आसानी से आप इस मलाई से माखन और माखन से घी बना सकते हैं। तो ये देखिए हमें लगभग दो से तीन मिनट हुई है और ये देखिए मलाई हमारी बहुत ही अच्छे से मथ चुकी है। अब हम इसमें पानी डालते जाएंगे थोड़ा-थोड़ा। इससे माखन जो है हमारा छाछ से अलग होना स्टार्ट हो जाएगा। तो ये देखिए अभी हमने थोड़ा सा ही पानी डाला है, अब हम इसमें थोड़ा पानी और डाल देते हैं और अब हम इसे हाथ से, हल्के हाथ से इसे मथ लेते हैं। बहुत ही जल्दी हमारा माखन बनकर तैयार हो जाएगा।
ये देखिए, बन गया है हमारा माखन। तो बस अब हम माखन को छाछ से अलग कर लेते हैं। तो आप चाहे तो किसी बर्तन में माखन को निकाल ले। मैं क्या करूँगी, उसी बर्तन में छाछ को निकाल देती हूँ। माखन हम इसी में रहने देंगे ताकि अच्छे से हम इसमें पानी डालकर माखन को साफ़ कर सके बढ़िया से। तो ये देखिए, छाछ को मैंने अलग कर लिया है। अब हम इसमें दो गिलास पानी डाल देंगे। माखन को अगर हम यहीं अच्छे से साफ़ कर लेते हैं, अच्छे से इसकी छाछ को अलग करते हैं तो बाद में घी में हमारे खट्टे स्मेल नहीं आएगी। तो इसीलिए इसमें अच्छे से पानी डालकर इसको बढ़िया से हमें धो लेना है यहीं पर। तो हम इस मथनी को तो अलग रख देते हैं, इसका माखन हटाकर, और अब हम हाथ से ही इस माखन को बढ़िया से साफ़ करेंगे। तो इस तरह से हाथ से मसलते हुए हमें माखन को धोना है बढ़िया से। आप चाहे तो इसमें और पानी डाल सकते हैं। माखन या बटर में हमारे बिल्कुल भी खटाई नहीं रहनी चाहिए। तो ये देखिए, हमने इसको बढ़िया से साफ़ कर लिया है। अब हम माखन को अलग निकाल लेते हैं। अगर आपको बटर बनाना है इसका पराठे या फिर ब्रेड बनाने के लिए, तो हम इसे इस तरह से जमा लेंगे, किसी बर्तन में सेट कर लेंगे। और अभी तो सर्दियां हैं तो ये बाहर भी बहुत ही जल्दी सेट हो जाएगा, पर आप इसे दो घंटे के लिए फ्रिज में रख दीजिए, बटर हमारा बनकर तैयार हो जाएगा। दो घंटे के बाद आप इसे निकाल सकते हैं। इसको इस तरह से अच्छे से सेट करके फ्रिज में रख दें और फिर दो घंटे बाद इसे निकाल लें। तो ये देखिए, बटर बनकर हमारा तैयार हो गया है। आप इससे पराठे बनाएं या फिर ब्रेड पर लगाएं या फिर आप इसे मक्के बाजरे की रोटी के लगाकर खाएं। बहुत ही अच्छा होममेड बटर या माखन बनकर हमारा तैयार हो गया है। अब हम इसी माखन से बनाएंगे शुद्ध देसी घी, एकदम दानेदार और खुशबू वाला। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, मोटे तले वाला कोई बर्तन या कढ़ाई ले लेंगे और उसमें हम इस माखन को डाल देंगे। आंच हमें लो टू मीडियम रखनी है। आप लो आंच ही रखेंगे तो बहुत ही अच्छा होगा घी बनाने के लिए। तो बस अब हमें सिर्फ दो से तीन मिनट इंतज़ार करना है और हमारा शुद्ध देसी घी बनकर तैयार हो जाएगा। बहुत ज़्यादा घंटों हमें गैस चलाने की भी ज़रूरत नहीं है और ना ही हमारे माखन से या हमारे घी से कुछ ज़्यादा खुरचन बचेगी। आप खुद देखिए, आप इन झागों को हटा सकते हैं या फिर आप वेट कीजिए, ये अपने आप ही ख़त्म हो जाएंगे। तो ये देखिए, घी बनकर हमारा तैयार हो गया है। स्टील की कढ़ाई होने के कारण जो इसमें बिल्कुल थोड़ी सी खुरचन जो है वो हल्की सी लाल हो गई है, इस वजह से हमारा घी थोड़ा सा डार्क दिख रहा है। बाकी घी हमारा वाइट ही बनेगा। आप वेट कीजिए। कढ़ाई को नीचे उतार कर हम ठंडा कर लेंगे। जब घी नॉर्मल टेम्परेचर पे आ जाएगा तब हम इसे छान लेंगे। आप इसे कॉटन के कपड़े से छानेंगे तो बहुत ही अच्छा है, बाकी आप इस तरह से छलने से भी इसे छान सकते हैं। तो ये देखिए, बहुत ज़्यादा खुरचन इसमें नहीं बची है, बिल्कुल मामूली सी खुरचन इसमें बची है और पूरा हमारा शुद्ध देसी घी बनकर तैयार हो गया है। एक किलो का ये डिब्बा है, लगभग आधा भर गया है, मतलब ये लगभग आधा किलो घी हमने बना लिया है, वो भी मात्र 3 दिन की दूध की मलाई से। हम इसे स्टोर करके रख देंगे। जब ये ठंडा हो जाएगा तो इस तरह से वाइट हो जाएगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और ऐसे ही वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you.